Good morning students, आज का subject है English grammar, इसमें हम chapter number 12, countable and uncountable nouns पढ़ेंगे Some nouns are countable and some are uncountable Countable nouns are the nouns that we can count Countable nouns कौन से होती हैं, जिनको हम count कर सकते हैं और nouns मतलब जो हमने अभी last chapter में पढ़ा था, nouns के बारे में Noun कौन कौन से होते हैं, person, places, animals, things, birds, इनको हम nouns में include करते हैं तो यह countable होनी चीए है, जो इनमें से count हो सकती है, जो noun, उनको countable noun में add किया गया है और जो count नहीं हो सकती, उनको uncountable में add किया गया है तो जो things होती है, अधिकतर वो ही होती है uncountables अब जैसे इसमें countable nouns के example दिये है, banana ice cream इसे बनाना आपके सामने मैंने बहुत सारे बनाना रख दी है तो आप उनको count कर सकते हो, आपके लिए वो easy होगा इसी तरीकी से अगर आपके सामने cup रख दिये या ice cream का कौन रख दिये तो आप उनको count कर सकते हो ब्रैड के अगर slices रख दिये या ब्रैड का packet रख दिये बहुत सारे तो आप उनको count कर सकते हो, apple भी आप count कर सकते हो bag count कर सकते हो, dog हैं बहुत सारे तो dog भी count कर सकते हो tree, pear, rose, cup, egg, fish तो ये क्या है सब count जिनको हम count कर सकते हैं तो ये countable noun होगे ठीके और ये things में आती हैं ठीके जिसे apple हो गया, bag ये animal में आगया, dog, fish, egg, cup ये सब things में आती हैं और कुछ animals animals में आते हैं कुछ nouns ठीके तो इनको हम count कर सकते हैं इसलिए countable nouns होती हैं अब हम uncountable nouns के बारे में पढ़ेंगे uncountable nouns are the nouns that we can not count जिनको हम count नहीं कर सकते हैं मतलब जिनको हम one, two, three ratio में count नहीं कर सकते हैं वो होती है uncountable nouns जिसे rain है, बारिश हो रही है तो बारिश को आप थोड़ी count कर सकते हो water continue होती रही हो, होती रही हो उसमें कोई ऐसा point नहीं है जहाँ पर आपन उसको count कर सकते हैं इसी तरीके dust जो मिट्टी उड़ती है दूल मिट्टी आप में देखा होगा dust उड़ती है तो उसको भी हम count नहीं कर सकते हैं लखडी को हम count नहीं कर सकते हैं butter, money, food इनको भी हम count नहीं कर सकते हैं और जितने भी liquid item होते हैं जिसे water हो गया, oil, milk, juice यह सब हम count नहीं कर सकते हैं इनको हम ऐसे थोई ना जिसे इस मेंसे आप कैसे 1-2-3 का ratio निकाल होगे यह count नहीं हो सकती है sugar है, sugar आप जिसे आपको मालो मैंने 1 kg sugar दिया तो आप थोड़ी उसका डाना count कर सकते हैं तो वो uncountable noun में आती है इसे तरीके से जो salt होता है नमक वो भी uncountable noun में आता है तो कि salt का हम count नहीं कर सकते हैं उसके एक एक दाने को, ठीक है send, send मतलब मिट्टी, rate होती है जो उसको भी हम count नहीं कर सकते तो यह इस तरीके से countable और uncountable nouns होती है अब इसकी worksheet है the nouns are countable और uncountable noun आपको इनको देखके यहाँ पर countable और uncountable लिखना है जिसे coffee है तो मैंने क्या वाइथा तो liquid item uncountable noun में आता है तो coffee uncountable noun है peach, peach क्यों होता है एक तरीका fruit होता है fruit हम count कर सकते हैं तो यहाँ पर c आएगा, यानकि countable tea, tea मतलब चाए चाए liquid item में आगया liquid form होगे ना चाए का तो इसको हम count नहीं कर सकते हैं तो यहाँ पर हम c लिख देंगे इसी तरीकिसे coke है वो भी countable noun होती है cream coke uncountable noun होती है cream uncountable noun होती है plum plum भी fruit होता है तो इसको हम count कर सकते हैं तो यहाँ countable noun आएगा इसनों जो इसनों पॉल होता है आपमने देखा होगा ही लिस्टिशन में तो वह क्या था है इस जिस तरह के रियन होती है तो यह भी अंकउंटीबल नाउन में आएगा salt uncountable noun lemon countable noun आप grabs है grabs uncount lemon countable noun grabs uncountable noun आपके सामने बहुत सारे bunges रख देंगे तो आप उनको count थोड़ी कर पहोगे इतने सारे grabs को rice है uncountable है 1 kg के packet में कितने rice है हो आप थोड़ी count कर सकते हो paper paper uncountable है ठीक है तो इस तरीके से countable uncountable को आपको अलग अलग करके अंपे लिखना है write countable uncountable nouns आपके यहापर जो count कर सकते हो nouns की नाम लिखने है यहापर जिनको हम count नहीं कर सकते हो उनके नाम लिखने है अब है short these foods into groups for countable and uncountable ठीक है आप जिसाले है मैंने एक box में लिखे हैं एपल बनाना स्वीट को और सारे मैंने नाउंस लिखे हैं ठीक है तो इन मेंसे आपको जो हम काउंट कर सकते हैं उनको इधर लिखना है केवल इन मेंसे जिनको हम काउंट कर सकते हैं उनको इधर लिखना है जिनको हम काउंट नहीं कर सकते हैं उनको इधर लिखना ह ठीक है अब है identify uncountable noun in each sentence and write it on the line तो जैसे फर्स्ट है the pillow is filled with cotton आपको इसमें क्या करना है uncountable एक मैंने sentence दिया है नीचे मैंने uncountable noun तो इस sentence में uncountable noun कौन सी है वो देख के आपको यहाँ पर fill करना है जैसे दा पिलो तो pillow क्या हो गया pillow मतलब तकी है तकी को तो हम count कर सकते हैं बर जो इसमें fill the with cotton जो cotton इसमें fill हो रही है यानि भरी भी है वो cotton को हम count नहीं कर सकते तो cotton जो है वो uncountable noun में आगे तो यहां हम cotton लिखेंगे only ठीक है यहां के लिखेंगे cotton तो इसमें क्या है बॉइ बॉइ लड़के लड़के होते हैं उनको तो अगर बहुत सारी भी होंगे तो उनको हम काउंट कर सकेंगे बद जो शुगर है वह होगी अनकाउंटेबल नाउन तो यह हम शुगर लिखेंगे नाउन तो नाउन यह अनकाउंटेबल है कि विलेज बहुत सारे हो सकते हैं तो इसलिए हम पर बिलेज आएगा ओके इस तरही पूरा वक्षीट आपको करना है थेंक्यू